Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन के अंदर हम लोग गाइस आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन गेटको विद्युत सहायक प्लांट अटेंडेंट का कंप्लीट प्रिपरेशन प्लान डिस्कस करने वाले। साथ ही साथ हम लोग जो आपको ऑफिशियल सिलेबस दिया गया है गेटको द्वारा टीयर टू के एग्जामिनेशन के लिए, वो भी हम लोग डिकोड करने वाले हैं और उसका कंप्लीट एनालिसिस में आपको बताने वाला हूँ कि सिलेक्शन के लिए आपको कौन से कौन से टॉपिक अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने चाहिए। ठीक है, अगर आप विद्युत सहायक प्लांट अटेंडेंट की तैयारी कर रहे हो तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा सो that आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहे। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा गाइस हमारे जेई का जो टीयर टू का एग्जामिनेशन हुआ अभी रिसेंटली, जो हमने कोर्स के अंदर पढ़ा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट आपको हमने अच्छी तरीके से गो थ्रू कराया, रिवाइज कराया, अच्छी तरीके से पढ़ा है। तो अराउंड एक सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो हमने डेटा पढ़ा है वो आपको एज it is देखने को मिला। I thank you for everyone for trusting our channel और आपको जिससे काफ़ी अच्छे तरीके से फायदा हुआ। आप इसका जो रिव्यू हम लोग जल्दी से जल्दी चैनल पे अपलोड करने वाले, जितने भी स्टूडेंट्स का गेटको का विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर टीयर टू का एग्जामिनेशन गया और जितने भी एस्पिरेंट्स ने हमारे कोर्सेज ज्वाइन करके रखे थे उनका काफ़ी अच्छा एग्जामिनेशन गया। ये हमें रिव्यू सुनने के लिए आ रहा है और जैसे आपका ऑफिशियल टीयर टू का आंसर किया था वो हम लोग आपको रिव्यू भी करके बताने वाला है। अब उसी के साथ आप अगर चाहते हो कि प्लांट अटेंडेंट का भी एग्जामिनेशन आपको अच्छे तरीके से तैयार हो तो आपको मैं जो टॉपिक बताने वाला हूँ वो आपको डिटेल से समझना चाहिए कि किस तरीके से आपको स्टडी प्लान को एग्जीक्यूट करना है सो that आप इस प्लांट अटेंडेंट के एग्जामिनेशन में गाइस आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन ले सको। सो स्टार्ट करते हैं अभी हमारे सेशन को। सबसे पहले एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप सबसे पहले तो प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हो नाइनटीन ऑफ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को, that means पिछले साल जो पेपर हुआ था गाइस नौ से ग्यारह बजे के शिफ्ट में, वो आपके सारे जो क्वेश्चन है टेक्निकल के वो हमने इस सेशन के अंदर इंक्लूड करा है। ये सेशन हमारे चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है गाइस, अगर आप इसको देखना चाहते हो तो उसको आप जब आप कभी भी जाके देख सकते हो। एंड अगर इसके लिंक चाहिए होगी तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आप ये सेशन को अच्छी तरीके से देख के समझ सकोगे किस तरीके से प्रीवियसली क्वेश्चंस पूछे गए थे। अभी हमें प्लांट अटेंडेंट की तैयारी करना है तो उसके लिए पहले उसके लिए हमारे पास में टीयर टू का जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो पता होना काफ़ी ज़रूरी है। I must say जितने भी एस्पिरेंट्स इसकी तैयारी कर रहे हैं उनको सभी को एग्जाम पैटर्न पता होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ जिस साल से अभी देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से जो है हमारे पास टीयर वन प्लस टीयर टू का एग्जामिनेशन जो है आपका सेपरेट कंडक्ट किया जा रहा है, जिसके अंदर आपके टीयर टू का जो फाइनल सिलेक्शन जिसके थ्रू हो रहा है आपका, उसमें कंप्लीट Electrical Engineering के जो सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन है वो आपके हंड्रेड क्वेश्चन, that means पूरा का पूरा Electrical Engineering के ही आपको हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, अनलाइक टीयर वन एग्जामिनेशन जहाँ पे आपको मल्टीपल अलग अलग टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे। अब देखिए इसमें लैंग्वेज जो रहती है आपकी इंग्लिश एंड गुजराती, ये दोनों लैंग्वेज में रहने वाला है टीयर टू का एग्जामिनेशन। एंड इसके साथ जो आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा वो वन फोर्थ नेगेटिव रहने वाला है। ठीक है, तो हंड्रेड क्वेश्चन है, टोटल आपके मार्क्स रहेंगे हंड्रेड प्लांट अटेंडेंट के लिए, right. And one more thing, electrical engineering के कंप्लीट टेक्निकल के सिलेबस की बात आ, की जा रही है तो आपको अगर आपका इसका प्लांट अटेंडेंट प्लांट ऑपरेटर का कंप्लीट कोर्स अगर आपको ज्वाइन करना होगा तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि इसकी जो ऑफर प्राइस है कुछ ही दिनों में चेंज हो जाने वाली है। जैसे आपका सीबीटी वन का ऑफिशियल कट ऑफ डिक्लेयर होता है तो इसका जो कूपन कोड है पी ए सिक्स जीरो जल्दी आपका एक्सपायर हो जाएगा। लेकिन उसके पहले अगर आप इसको यूटिलाइज करना चाहते हो तो आप इस कंप्लीट कोर्स को सिर्फ ट्रिपल नाइन रुपीज़ में एनरोल कर सकते हो। इसकी खास बात बताना चाहता हूँ तो Special three D power plant के सेशंस हमने इसके अंदर इंक्लूड करके रखे और डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप है जिसपे मैं आपको यहाँ पे time to time study related important data and आपको गाइडेंस में प्रोवाइड करते रहता हूँ। तो इसके लिए कूपन कोड लगाएगा पी ए सिक्सटी और इस कोर्स को ज्वाइन करना होगा Electrical Engineering MCQs के एप्लीकेशन में जाके। तो अभी हम लोग इस कोर्स के बारे में तो मैं आपको बात नहीं बताने वाला हूँ, लेकिन आपको मैं टॉपिक जो है, ये जो आपके पास टॉपिक है जैसे कि इलेक्ट्रिकल बेसिक्स 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 एंड 12, ये जो 12 टॉपिक्स है इसके अंदर के आपके जो मेजर टॉपिक्स है गाइस वो कौन से रहने वाले ये आपको मैं टाइम टू टाइम बताने वाला हूँ और कौन से टॉपिक को आपको सबसे पहले फोकस करना होगा सो that आपका वैरायटी ऑफ डेटा जो है आपका कवर अप हो सके, राइट। अब देखिए अगर हम लोग ये ऑफिशियल सिलेबस, अब देखिए हमने खुद के मन से आपको सिलेबस नहीं दिया, ये ऑफिशियल आपके हैंडआउट में ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया गया सिलेबस है। अब देखिए इलेक्ट्रिकल बेसिक्स की बात करते हैं तो इलेक्ट्रिकल बेसिक्स के साथ आप सर्किट थ्योरी या नेटवर्क थ्योरी, इन तीनों टॉपिक को सबसे पहले प्रायोरिटी के साथ आप शुरू कर दीजिएगा, राइट। ये तीन मेजर जो है आपके फर्स्ट प्रायोरिटी वाले टॉपिक है, क्योंकि बेसिक से हमारे पास शुरुआत है। उसके बाद में होता है हमारे पास में Electrical Engineering मटेरियल। अब देखिए इलेक्ट्रिकल बेसिक्स में हमारे पास में क्या क्या चीज़ें आती है, रजिस्टर, कैपेसिटर एंड इंडक्टर से जुड़ी हुई सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इससे जुड़े हुए हमारे पास में कुछ फैक्टर्स आते हैं, ठीक है। इससे जुड़े हुए जितने भी मेजर डिस्क्रिप्शंस रहते हैं वो आपको इसमें प्रिपेयर करने रहेंगे, ठीक है। ये तो हम लोग इसी कोर्स के थ्रू, इस कोर्स के अंदर हम लोग ये सारे टॉपिक तो पढ़ ही पढ़ ही रहे डेफिनेटली, और भी सेशन इसके अंदर अपलोड होने वाले। लेकिन इसके इसके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि इलेक्ट्रिकल बेसिक्स में आपको पढ़ना क्या है कि जो भी रजिस्टर से जुड़े हुए, कैपेसिटर से जुड़े हुए, जो भी फंडामेंटल लेवल के क्वेश्चन आते थे ये आपको इसमें से देखने को मिलेगा, ठीक है। अराउंड 3 टू 4 क्वेश्चन आपको मिनिमम इसमें से देखने को मिलेगा, राइट। इसके बाद आते हैं हमारे पास में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मटेरियल्स, राइट। इसके अंदर आता है हमारे पास में मैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है, एंड इलेक्ट्रिकल मटेरियल। इसके बाद में इंसुलेटिंग मटेरियल हो गया, ठीक है। उस मटेरियल के जो हमारे पास में कुछ स्पेसिफिकेशंस हमने डाल के रखे वो आपको प्रिपेयर करने रहेगा। आप मिनिमम इसमें 3 क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो गाइस, ठीक है। ये होता है हमारे पास में एक topic. DC machine, AC machine and transformer, ये तीनों टॉपिक सिर्फ एक ही मशीन के अंदर आपको दिए गए guys, and I am 100% sure minimum आपको 9 टू 10 क्वेश्चन आप इस मशीन से एक्सपेक्ट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि जो है आपका, अब देखिए minimum eight to seven, seven to eight question तो आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास डीसी मशीन भी है, एसी मशीन। अब देखिए एसी मशीन भी अगर हमारे पास बा-, बात करते हैं तो हमारे पास single phase and three phase machine आती है, ठीक है। And one more thing, transformer की भी अगर हम लोग बात करते हैं तो single phase transformer and three phase transformer, ये है जो दो हमारे टॉपिक्स है इंडिविजुअल हमारे इसके अंदर कवर अप होते हैं। दैट मीन्स इसके अंदर डीसी मशीन के अंदर आता है हमारे पास में motor and generator, AC machine में single phase and three phase, उसके अंदर भी जनरेटर इंक्लूड होता है, एंड ट्रांसफार्मर में single phase and three phase. ऐसे अलग अलग टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे एक ही सब टॉपिक के अंदर, इसलिए आपको ये कंप्लीट टॉपिक काफी अच्छा स्कोर करके देगा। मैं इसको हाईलाइट करके रख रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आता है हमारे पास में एनालॉग सर्किट्स और इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स से भी आप इसको बिल्कुल भी निगलेक्ट मत कीजिएगा, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है आपका। Minimum 3 to 4 question you can expect in the examination. इसके बाद आता है हमारे पास में electrical measurement and measuring instrument. अब देखिए दोनों टॉपिक को कंबाइन कर दिया गया है। इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट में कौन सी कौन सी क्वांटिटीज आपकी डोमिनेंट होती है, अलग अलग आपका जैसे कि कैपेसिटेंस हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए कौन से कौन से ब्रिजेस यूज होते हैं, ठीक है, ओके, उन उसी से जुड़े हुए कौन से कौन सी क्वांटिटीज, कौन से कौन से मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट मेजर कर सकता है, जैसे कि पीएमएमसी, इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप, ठीक है, moving iron type and static type के जो हमारे पास मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स है। तो ये आपका काफ़ी एक मिनिमम का सिक्स टू सेवन क्वेश्चन देने वाला एक टॉपिक बन जाता है electrical measurement and measuring instrument. ये one of the very important topic है जहां से आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हमने एलेबोरेटिव वे में पढ़ाया गया अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स के कैसे कैसे डैम्पिंग रहते हैं, controlling, damping and deflecting torque क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना जरूरी होता है इस टॉपिक को प्रिपेयर करने के लिए, राइट। उसके बाद आते हैं हमारे पास में कंट्रोल सिस्टम। अब देखिए कंट्रोल सिस्टम की बात करें तो काफ़ी बड़ा और इंडिविजुअल टॉपिक माना जाता है सेपरेटली। तो हम लोग जो ट्राई कर रहे हैं कि एटलीस्ट आप जो है एटी परसेंट, राइट, एटी परसेंट जो सिलेबस है इसका, ठीक है, six seventy to eighty percent है, वो आपको अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके जाना होगा। हंड्रेड परसेंट करने की जरूरत नहीं, इसलिए नहीं मैं कह रहा हूँ क्योंकि अगर एक क्वेश्चन या फिर दो क्वेश्चन आपके काफ़ी यूनिक है और उसके लिए आपका काफ़ी टाइम स्पेंड कर देते हो तो वो वर्थ नहीं रहता है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ इस टॉपिक को एटी परसेंट तक अच्छी तरीके से प्रिपेयर कीजिएगा कंट्रोल सिस्टम के। हालांकि काफ़ी बेसिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद में आता है हमारे पास में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसके अंदर हमारे पास में लॉजिक गेट्स, ठीक है, लॉजिक गेट्स के जुड़े हुए क्वेश्चन, के मैप, ठीक है, उसके साथ हमारे पास में जो है आ, आ, कुछ डी मॉर्गन्स लॉ होते हैं, ठीक है, लॉजिक गेट से जुड़े हुए हमारे पास में और भी आ, जो हमारे पास में एडर सब्सट्रैक्टर रहते हैं वो भी आपको इसमें पूछे जा सकते हैं, ठीक है। मिनिमम फोर टू फाइव क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस टॉपिक से, ठीक है, ये सारी मिनिमम वैल्यूज बता रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास सबसे मेजर टॉपिक हमारा इंक्लूड होता है जो कि हमारे पास में generation, transmission and distribution of electrical power. अब देखिए इलेक्ट्रिकल पावर में जनरेशन एक अलग टॉपिक होता है, ट्रांसमिशन अलग टॉपिक होता है, डिस्ट्रीब्यूशन अलग टॉपिक होता है। डिस्ट्रीब्यूशन के साथ हमारे पास में स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन भी ये इंक्लूड होता है इसके अंदर। अब देखिए जनरेशन के अंदर हम हम लोग बात करते हैं तो अभी जो रिसेंटली जेई का पेपर हुआ था दो तारीख को, उसके अंदर हमारे पास में बायोमास, बायोमास से जुड़े हुए भी क्वेश्चन पूछे गए थे, राइट। तो हमारे पास में जनरेशन के अंदर रिन्यूएबल है, नॉन रिन्यूएबल टॉपिक, दो टॉपिक्स के अंदर हमारे पास में जो अलग अलग पावर प्लांट्स कहते हैं। इसलिए मैंने आपको कहा था कि हम लोग जो थ्री डी पावर प्लांट के काफ़ी अच्छी तरीके से डिटेल में एक्सप्लेन किया, जिन बच्चों को पावर प्लांट को समझने के लिए भी इशू जा रहे हैं उन्होंने थ्री डी मॉडल के साथ समझा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग हमने ये कॉन्सेप्ट आपके लिए प्रेजेंट किया गया, ठीक है। तो उसके अंदर हमारे पास में जो टॉपिक इंक्लूड होता है वो होता है हमारे पास thermal power plant, hydro power plant, solar, wind and उसके बाद में न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है, ठीक है, टाइडल, ये सारे टॉपिक जो है जनरेशन के अंदर इंक्लूड होते हैं। एंड इसी के साथ जुड़ा हुआ एक और टॉपिक आता है, वो आता है हमारे पास में इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन, जहां से क्वेश्चन डेफिनेटली दो क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। अब देखिए इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन मतलब क्या होता है, load factor, diversity factor, demand factor, plant utilization factor, reserve capacity, reserve capacity किस तरीके से निकाली जाती है, यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, ठीक है। ये सारे टॉपिक होते हैं इंक्लूड हमारे जनरेशन के अंदर। ट्रांसमिशन के अंदर हमारे पास में जो है डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज लेवल्स होते हैं, ट्रांसमिशन के डिफरेंट टावर्स, उसके पैरामीटर्स, Short medium long transmission line के लिए जो हमारे पास टावर्स यूज होते, यूज होते हैं उसके लेंथ कितनी होती है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। ऑल टुगेदर काफ़ी बड़ा टॉपिक है गाइस, मैं आपको दो मिनट के अंदर तो नहीं समझा पाऊंगा, लेकिन जो छोटे छोटे की पॉइंट्स हमने इंक्लूड करके रखे वो आपको पढ़ के जरूर जाना होगा। इसके बाद आता है हमारे पास में distribution, one of the very integral part of the power system. Distribution के साथ ही आपको स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन वो अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना होगा, क्योंकि स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन के अंदर जो भी हमने अलग अलग प्रोटेक्शन के मेजर्स बताए हैं वो आपको इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जामिनेशन के लिए। अब देखिए डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हम लोग बात करते हैं तो हमारे पास में रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन आता है, ठीक है, एंड डिस्ट्रीब्यूशन से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट की पैरामीटर, अब देखिए इसके साथ जो है आपको यहाँ पे हालांकि मेंशन नहीं किया गया बट लेकिन रिकमेंडेशन ये रहेगा आई रूल्स को भी आप प्रिपेयर करके जाइए, क्योंकि आई रूल्स भी एसोसिएटेड है हमारे डिस्ट्रीब्यूशन के साथ और ये जो है एग्जामिनेशन में टॉपिक काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंटली पूछा जा रहा है। क्लियर है? तो ये जो आपका ऑल टू ऑल टुगेदर टॉपिक था, आप इसमें मिनिमम 15 टू 20 क्वेश्चन, जी हाँ मिनिमम 15 टू 20 क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो ये बड़े टॉपिक से, ठीक है, क्योंकि काफ़ी तीनों भी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती है, राइट। उसके अंदर आते हैं हमारे पास सर्किट थ्योरी, सर्किट थ्योरी के अंदर हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास में थ्योरम्स होते हैं, वो आपको प्रिपेयर करके जाने होंगे। Minimum three to four question are expected from this topic. उसके बाद में आते हैं हमारे पास में नेटवर्क थ्योरी। देखिए नेटवर्क थ्योरी से भी आपको three to four question all together आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए electrical basics, circuit theory and network theory, ये तीनों भी टॉपिक आपको साइमल्टेनियसली इनिशियली प्रिपेयर करना होगा। इसके बाद आप मेजर टॉपिक्स को मूव ऑन करने वाले हो, राइट। इसके बाद में आता है हमारे पास में माइक्रो प्रोसेसर। हमने एक से दो सेशन माइक्रो प्रोसेसर के अंदर आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ, उतना ही आपको प्रिपेयर करके जाना होगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक्स का डोमिनेंट पार्ट होता है गाइस। एटी परसेंट भी अगर, अगर आप अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके जाते हो तो आप आसानी से इस माइक्रो प्रोसेसर से जुड़े हुए क्वेश्चंस को आप आसानी से क्लियर कर सकते हो, ठीक है। Eight zero eight five micro processor हो गया, कुछ माइक्रो कंट्रोलर के बेसिक्स है वो आपको प्रिपेयर करने रहेंगे। एंड वन मोर थिंग, अब सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप इसको निगलेक्ट कर रहे हो तो please don't neglect guys power electronics and drives, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन जरूर आपको पूछा जाएगा। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी हमारे पास में स्विचेस होते हैं, ठीक है, सेमीकंडक्टर डिवाइस होते हैं, या फिर हम लोग उसको पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस कहेंगे, जैसे कि एस सी आर हो गया, आई जी बी टी, मॉसफेट्स हो गया, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके टर्मिनल, उसके जो स्विचेस रहते हैं, उसके हमारे पास के जो सिम्बॉल्स होते हैं, वहाँ से तक लेके क्वेश्चन आपको बन सकता है। ये minimum of five to six question आप इस टॉपिक से प्रिपेयर कर सकते हो। ऑल टुगेदर अगर, अगर हम लोग बात करें तो मशीन्स हमारा, पावर सिस्टम हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, electrical measurement and measuring instruments होता है, power electronics and drive, right. उसके बाद में हमारे पास डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, बेसिक Electrical Engineering मटेरियल, ठीक है। अब देखिए मेजर डोमिनेंट टॉपिक की बात करें तो मशीन्स होता है हमारे पास में, मेजरमेंट, ठीक है, control system, digital electronics, transmission, distribution and of transmission, generation and distribution of electrical power. तो ये मेजर मेजर टॉपिक होते हैं जैसे आपको सबसे ज़्यादा टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर लिस्ट की बात करें तो माइक्रो प्रोसेसर होता है, ठीक है, यहाँ से आपको मिनिमम थ्री फोर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके लिए आपको प्रायोरिटाइज करना है कि कौन से टॉपिक आपको इनिशियल लेवल पे करके जाने होंगे, राइट। अब देखिए ये जो कंप्लीट सिलेबस है आपको जो है one by one topic by topic इसको प्रिपेयर करना रहेगा, जिसके अंदर हमने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर आपको टाइम टू टाइम मैं आपको नोटिफाई करते रहता हूँ कि कौन से कौन से इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स रहते हैं, क्वेश्चंस रहते हैं, वो आपको प्रिपेयर करके जाने रहेंगे, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि जिस तरीके से अभी आप एस्पिरेंट्स ले, जितने भी जेई के एस्पिरेंट्स है, ठीक है, GETCO Plant Attendant की तैयारी करें, वो जितने भी अगर आप जेई के स्टूडेंट्स भी थे उनका भी आप देख सकते हो रिव्यू की काफ़ी अच्छी तरीके से गेटको विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है गाइज। जितने भी टॉपिक हमने पढ़ा है तो आज इट उनको एग्जामिनेशन में रिफ्लेक्ट हुए। और अगर आप भी चाहते हो कि कंप्लीट सिलेबस को प्रिपेयर करना तो इस कोर्स को डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर आपको special tables and chart, complete theory, MCQs and concepts आपको देखने को मिलेंगे। सारे वीडियो रिकॉर्डेड सेशन है, ऐसा नहीं कि हमने सिर्फ ई बुक्स आपको दे के रखे, ये वीडियो कोर्स है गाइज, और इसी के साथ हमने ई बुक्स दे के रखी है for your revision and practice. इसके लिए डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप हमने बना के रखा है, जितने भी कोर्स को स्टूडेंट्स यहाँ से कनेक्टेड होता है। जल्दी से जल्दी ग्रुप वो डिस्कशन के लिए भी ऑन किया जाएगा, जिसके अंदर जो है आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी शेयर कर सकते हो और आपका डिस्कशन भी कर सकते हो, जितने भी गुजरात गुजरात के स्टूडेंट्स हैं हमारे प्लांट ऑपरेटर प्लांट अटेंडेंट की तैयारी करने के लिए, राइट। और वो सिर्फ अप्लीकेबल रहेगा इस पेड कोर्स एस्पिरेंट्स के लिए, राइट। इसके साथ जो कूपन कोड आपको पी ए सिक्स जीरो, इस कूपन कोड को लगा के आप कंप्लीट ट्रिपल कंप्लीट कोर्स आप ट्रिपल नाइन रुपीज़ में इसको ज्वाइन कर सकते हो। ये सारे टॉपिक्स हम लोग उसके अंदर कवर अप करने वाले गाइस। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ डाउट्स या फिर क्वेरी है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो regarding this course and regarding this syllabus itself, या फिर अगर आपको फर्दर गाइडेंस चाहिए होगा तो वो भी आपको मैं वहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। एंड साथ ही साथ आपको सबसे पहले तो शुरुआत करने के लिए एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये आपका प्लांट अटेंडेंट का प्रीवियस ईयर का पेपर पहले देख लीजिएगा, सो दैट आपको खुद ही समझ जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस आपको पूछे जा रहे हैं। So guys thank you for watching this update. आपको इस अपडेट को दोस्तों के साथ शेयर करना होगा। रिसेंट सेशन को देखने के लिए आप क्लिक कर सकते हो हमारे channel Capituts and Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो गाइस, और TELEGRAM Channel से जुड़े रहेगा सो दैट इंपॉर्टेंट अपडेट आप टाइम टू टाइम मिल सके। Thank you for watching this update guys, have a nice day. मिलते हैं बीमार नेक्स्ट सेशन में जल्दी से जल्दी।